Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज मैं आपके साथ दही की गोली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो खाने में बहुत ही टेस्टी हैं, कुरकुरे हैं, साथ ही क्रिस्पी, तीखे और चटपटे हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक कप गाढ़ा दही लेंगे और इसे बॉल में डालकर अच्छे से विस्क कर लेंगे, ताकि हमें इसे बिल्कुल स्मूथ और चिकना करना है। आप ध्यान रखें, दही गाढ़ा लेना है, अगर बाज़ार का लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। और ये हमने इसे अच्छे से चिकना कर लिया है। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप ना डालें। इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे। पाँच से सात करी पत्ता हाथ से क्रश करके डाल देंगे। अगर आपके पास फ्रेश है तो आप उसे हाथ से तोड़कर डाल दें। साथ ही दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई डाल देंगे। आप ध्यान रखें, हम इसमें लाल मिर्च यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि दही की गोली का कलर वाइट ही रहे या सफ़ेद ही रहे। अब हम इसमें एक छोटे चम्मच अदरक बारीक कटी हुई डाल देंगे। एक चम्मच हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे। एक चम्मच नारियल का चूरा या जिसे डेसिकेटेड कोकोनट कहते हैं, इसमें डाल देंगे। एक चम्मच सूजी डालेंगे। सूजी आप मोटी या बारीक कोई सी भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे। चावल के आटे से एक क्रिस्पी भी बनेंगे और साथ ही इसमें अच्छे से बाइंडिंग भी आ जाएगी। अब हम इसमें पाँच चम्मच मैदा डालेंगे और साथ ही एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हमें ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में मैदा और डाल लेंगे, क्योंकि डिपेंड करता है कि दही कितनी गाढ़ी है। तो अगर दही पतली होगी तो मैदे की ज़रूरत और रहेगी। ये हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढककर रख देंगे 10 मिनट के लिए, ताकि सूजी और चावल का आटा अच्छे से फूल जाए और बेकिंग सोडा अपना काम अच्छे से करेगा। बेकिंग सोडा डालने से काफ़ी फ्लफ़ी बनते हैं। और ये 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब की बार हम इसे हाथ से मिक्स करेंगे, क्योंकि हम चाहते हैं कि इसका टेक्सचर देख सकें कि इसे इसमें मैदे की और ज़रूरत है या नहीं। और ये बैटर मुझे अभी पतला लग रहा है तो मैं इसमें दो चम्मच मैदा और डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए, बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह होनी चाहिए कि आप इसे अगर हाथ से इस तरह डालें तो जैसे हम भल्ले बनाते हैं बिल्कुल वही टेक्सचर और वही इसका कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। और ये बैटर तैयार है। अब हमने ऑयल पहले ही गर्म कर लिया है। हम इसमें एक ये गोली डालकर देखेंगे। अगर ये गोली फैल रही है या इसमें ऑयल भर रहा है तो समझ लीजिए कि आपका बैटर पतला है, उसमें और मैदे की ज़रूरत है। लेकिन ये गोली बिल्कुल परफेक्टली फ्राई हो रही है, इसमें ना तो घी भर रहा है और ये बहुत अच्छे से फूल भी गई है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और बाकी की सारी गोली हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और इन्हें फ्राई करते समय आप ध्यान रखें कि ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो ये ऊपर से तो फ्राई हो जाएंगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएंगी। तो हमें मीडियम हॉट ऑयल में इसे थोड़ा सा टाइम लेते हुए इसे अच्छे से फ्राई करेंगे उलटते पलटते हुए। इससे ये गोलियां बहुत ही टेस्टी बनकर फ्राई होती हैं और ये ऊपर से काफ़ी क्रंची रहती हैं और अंदर से एकदम फ्लफ़ी और सॉफ्ट रहती हैं। और आप इन्हें चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं, नाश्ते में खा सकते हैं या बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं।
और ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। तो अब हम इन्हें टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे और बाकी की गोलियां भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए हमने सारी दही की गोलियां बनाकर तैयार कर ली हैं। बहुत ही टेस्टी हैं, बहुत ही क्रंची हैं और चटपटी भी हैं। और आपने सुना कि ऊपर से कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से देखिए काफ़ी फ्लफ़ी है, एकदम इसमें जाली सी बनी हुई है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल RitaAroraRecipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।